हेलो एब्रिवन वेलकम टू माई चैनल आप देख रहे हैं राजरानी टाइम्स और आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मट्री तो यहाँ पर हम बहुत ही खस्ता और बहुत सारी पर्तों वाली मट्रियां बनाने वाले हैं तो यह नमकिन मट्रियां बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया लगती हैं तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक बावल मैदा लिया है तो इससे हम एक बावल में ट्रैंसपर कर लेंगी और इसके बाद आधा चमच नमक डाला है और आधा चमच जीरा डाला है आदा चमस अजवाइन लेंगे अजवाइन को हम हातों के वीच थोड़ा सा क्रस्ट करेंगे और डाल देंगे इसमें इसके बाद हम यहाँ पर हमने मौईन के लिए घी लिया है और जो घी लिया है वो थोड़ा सा हमने गर्म कर लिया था इससे यह बहुत ही खसता और करारी बनेंगी इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे और एक बार चेक कर लेंगे कि हमारा मौईन परफेक्ट है या कम जादा है इसे हम हातों से अच्छे से मिक्स करते हुए तयार करेंगे जाहे तो गी की जगह ओयल का भी मौयन दे सकते हैं तो एक से दो चमच मोयन को आणाल देंगे और इसे अच्छे से से करतेंगे इसके बाद हम हम इसे चेक करेंगे ऑल और ये अच्छे से मिक्स हो गया है और लड्डू की तरह बंड रहा है तो समझ लीजिए कि इसमें मौयन परफेक्ट है तो इसे और अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर हमने बॉयल वाटर लिया है हलका सा गुन गुना तो इससे क्या होगा कि यह बहुत ही बढ़िया टेस्टी वनेगी तो हम थोड़ा थोड़ा सा जो हमने पानी लिया है एड करते जाएंगे और डो तैयार करेंगे तो डो हमें यहाँ पर थोड़ा सा सक्त ही लगाना है और पानी हमें एक साथ बिलकुल भी नहीं डालना ही तो थोड़ा थोड़ा सा हम डालते जाएंगे इसमें पानी और अच्छी से पर्फेक्ट डो तैयार करेंगे और इसे हलके हाथ से मिक्स करेंगे ज्यादा हमें मिक्स में ही करना है जिससे के जब हम मैट्रियां तयार करेंगी तो इसमें एकदम पर्तों की पर्तें बनकर तयार होगी लगे कहसे एक दो बार और अच्छे से मिक्स करेंगी तो परफेक्ट डूब लगकर तैयार हो गया है यहाँ पर हमने बड़ी आसा इसका इस तरह से लोई जैसा बना लिया है इसे बेल कर तैयार करेंगे और इसे हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है बेलते टाइम एकदम पतला नहीं करना है तो इसके बाद बीट में इसे कट करेंगे और एक और बाट करेंगे इसके बाद बेलेंगे इससे क्या होगा कि जब मट्रियां बनाएंगे तो बहुत ही बड़ी खस्ता और इसमें बहुत सारी परत आएंगी यदि आपको पर्तों बाली मट्रियां बनाना है तो इस तरह से इसे बेल कर कट करना होगा तो जितनी भी जादा आपको मट्रियों पर्तों बनाना है तो आप वैसे ही करते जाएं कट करेंगे फिर बेलेंगे तो मैंने एक से दो बार ही से कट करकर बेला है तो यहां पर यह बन के तैयार है इससे अब हम मट्रियां कट करेंगे तो मट्रियां आप अपने पसंद के अनुसार कट कर सकते हैं तो इससे हमने बड़े साइज में बेल लिया है और इसलिकने साथ देख सकते हैं ना ही ज्यादा पतली है और ना ही ज्यादा मोटी है तो इस तरह की हमें से बना कर तयार करना है तो यहाँ पर या फिर आप cookie cutter बगएरा ले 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 या फिर कोई bottle बगएरा का इस तरह का लेड़ो तो भो भी आप ले सकते हैं उससे बहुत ही बढ़िया बन जाती है तो इसे इस तरह से हम कट कर लेंगे और इसे घुमाते हुए हम इस तरह से कट करेंगे तो यह बहुत ही बढ़िया इसका डिजाइन बनके तैयार होता है तो सारी ही मट्रियां हम कट करके तैयार कर लेंगे और जो लास्ट में डो बच जाता है बनाने के बाद और जो नहीं कटी है उनको हम थोड़ा से डबल से प्रेस करेंगे इस तरह से तो फिर वो बढ़िया से निकलांगी तो यहां पर सारी ही मट्रियां बनके तैयार हो गई है और जो एक्स्टरा कट करने की बाद बच गया है तो इसे भी हम फिर से पेल कर तैयार करेंगे और इसे भी मट्रियां बनाकर तैयार कर लेंगी तो बहुत ही बड़िया देखने में लग रही है हम सारी बना कर तयार करेंगे इसके बाद इने फ्राइ करेंगे तो जो बच गया था डो उससे भी हमने इस तरह से बेल कर तयार कर लिए हैं और इसे भी हम कट कर लेंगे एक तो यह बहुत ही जल्द बन जाती है और खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है और आप इसी तरह से चाहें तो मीठी वाली मट्री भी बना सकते हैं तो यह सारी इबन के तैयार है हमने यहाँ पर ओयल भी गर्म कर लिया है और इसे चेक करेंगे एक बात का ध्यानकना है कि जब भी हम ओयल में मट्री डालें तो तुरंट से उपर नहीं आनी चाहिए तो समझे लिजिए ओयल परफेक्ट गरम है तो मट्री यह हमें थोड़े से कम गर्म तेल में ही डालना है जिससे कि यह खस्ता और करारी फ्राय हो यदि जादा गर्म होगा तो यह जल्दी से उपर से ठिक जाएंगी और अंदर से कच्छी रह जाएंगी तो यह फ्राय नहीं होगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मट्री यह फ्राय हो रही है तो अपने आप ही सारी उपर आती जा रही है इससे पता चलता है कि हमारी सारी ही मट्री यह बहुत ही बढ़िया बनी है और इंदम खस्ता और करारी बनेंगी तो सारी ही मट्रियां उपर आगी हैं गेस को हम थोड़ा सा मीडियम ही रखेंगे और इसके बाद हम थोड़ी सी इन्हें इस तरह से पलट पलट कर फ्राइच करेंगे और बीच-बीच में हमें इने चलाते रहेंगे थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा यदि हम जल्दी से इन्हें तेज गेस पर फुराई कर देंगे तो यह खस्ता नहीं बनेगी तो इनका आप कलर देख सकते हैं थोड़ा सा चेंज हो गया है और एकदम खस्ता करा रही बूरत ही बड़ी हमारे मट्रियां यहां पर फुराई हो रही है तो यहां पर हमारी मट्रियां फ्राइ हो गई है और गोल्डन ब्राउन का कलर आया है तो अब हम सारी ही मट्रियां निकाल लेंगे एक प्लेट पर और आप यहां पर जो बच गई थी बोगी मट्रियां फ्राइ कल लेंगे और वाइल आप देख सकते ज्यादा गर्म नहीं है तो मट्रियां यहाँ पर सारी ही अपने आप उपर आती जा रही है और मीडियम गेस पर हमेने फ्राइ करेंगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बनेंगी तो इन्हें भी हम पलट पलट कर फ्राइ कर लेंगे और इन सब बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपकी मट्रियां बहुत ही टेस्टी खस्ता करारी बनेंगी यहाँ पर यह बहुत ही बढ़िया फ्राइ हो गई है और तेवहारों के टाइम आप इस तरह से बहुत ही जटपड मट्रियां बना सकते हैं तो यहाँ पर सारी ही मट्रियां बनके तैयार हो गई हैं और बहुत ही क्रेस्पी और करारी बनके तैयार हुई हैं होली हो या दिवाली आप हर टाइम इन्हें इस तरह से घर में ही जट पर तयार कर सकते हैं एक तो यह बहुत ही बढ़िया बनती है और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगती है तो इस तरह से आप अपने टेस्ट के अनुसार इन्हें बना सकते हैं आप चाहें तो इसमे फ्रेस में थी वगेरा भी एट कर सकते हैं जिससे कि ये देखने में बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेंगी और यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करें साथ ही बेल आइ वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें थैंक्स फॉर वाचिंग